Hey friends, welcome back to my channel Jyoti Vardhan. जैसा कि आप जानते हैं कि Hair Spa Series मैं स्टार्ट कर चुकी हूं और पिछली क्लास में मैंने आपको बताया था कि Hair Spa क्या होता है और आज के इस क्लास में मैं आपको बताने वाली हूं कि Hair Spa कैसे करते हैं, how to do hair spa. Okay, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। जैसा कि मैंने आपको बताया था कि Hair Spa क्यों किया जाता है और वो क्या होता है, तो Hair Spa नरिशमेंट के लिए किया जाता है और बालों में नरिश वापस लाने के लिए अगर ड्राई डैमेज हेयर है तो उसको फिर से सॉफ्टन करने के लिए Hair Spa किया जाता है। ओके, अब उसको कैसे करते हैं, उसका प्रोसेस क्या है या कितना टाइम लगता है एक Hair Spa को करने में, तो इसी क्वेश्चन का जवाब मैं आपको इस वीडियो में देने वाली हूँ। तो मेरे चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और हाँ, बेल आइकन भी जरूर प्रेस कीजिएगा क्योंकि Hair Spa से जुड़ा हुआ जो भी क्वेश्चंस है उन सब का आंसर आपको इसी चैनल पे मिलने वाला है। ओके, तो Hair Spa करने का सबसे तरीका क्या है, सबसे पहले तो आपको कंसल्टेशन करना पड़ेगा। जो भी क्लाइंट आपके पास आती हैं उनके हेयर को आपको जज करना पड़ेगा, देखना होगा कि उनका हेयर का कंडीशन क्या है, कैसा है। अगर उनका हेयर फ्रीजी भी है तो कितना परसेंटेज फ्रीजी है। कुछ क्लाइंट्स के ऐसे होते हैं कि कुछ हेयर ऊपर वाले जो हेयर होते हैं रूट के पास से जो आता है वो हेयर बड़ा अच्छा होता है, हेल्दी होता है, बट ऑलमोस्ट हाफ हेयर के पास से नीचे से जो जाते हैं लेंथ के पास, वो हेयर थोड़ा सा फ्रीजी होने लगता है और एकदम से जो लास्ट में जाते हैं वो स्प्लिटेंस आ जाते हैं या फिर बहुत ज्यादा फ्रिजाइल हो जाता है। तो ये सारी कंडीशन आपको देखनी पड़ेगी as a hair dresser. Okay, तो सबसे पहले क्या आता है, कंसल्टेशन। तो आपको देखना होगा कि क्लाइंट को क्या सर्विस देना है, वो अपने बालों से परेशान है, वो मैनेज नहीं कर पा रही हैं, तो इस वजह से आपको, आपको कंसल्टेशन करना पड़ेगा ताकि आप जज कर पाए कि अब सर्विस में आपको क्या देना है, क्या प्रोवाइड करना है, राइट। ओके, तो जब आप देख लेंगे कि उनका हेयर किस कंडीशन में है और क्या किया जाना चाहिए, उसी हिसाब से आप उनको Hair Spa का सजेशन दे सकते हैं। अगर उनके हेयर ड्राई हैं, डैमेज हैं और मिक्स्ड हैं, मिक्स्ड मतलब कुछ हेयर अच्छा है, थोड़े बेहतर कंडीशन में है, बट बाकी हेयर बहुत ही वर्स्ट कंडीशन में है, तो मिक्स्ड भी हैं तो भी उसी हिसाब से आपको Hair Spa का सजेशन देना पड़ेगा या फिर आपको वो Hair Spa करना पड़ेगा। ठीक है, तो अब Hair Spa कैसे करते हैं इसी का प्रोसेस मैं आपको बता देती हूँ अभी तुरंत।
सबसे पहले तो हेयर को वॉश करेंगे। वॉश कैसे करेंगे? तो प्यूरिफाइंग शैम्पू से करेंगे। लॉरेल प्रोफेशनल का भी प्यूरिफाइंग शैम्पू आता है या फिर उसको क्लिनजिंग शैम्पू भी कहते हैं। और वो डीप क्लींस करता है हेयर को, स्कैल्प को और उसके क्यूटिकल्स को थोड़ा बहुत ओपन करने में मदद भी करता है। क्यूटिकल्स क्या होते हैं, कॉर्टेक्स क्या होते हैं, इन सब का डिटेल मैं एक एक करके मैं आने वाले वीडियोस में ज़रूर दूंगी, लेकिन आप अभी मैं आपको बता देती हूँ क्यूटिकल्स क्या होते हैं। क्यूटिकल्स हमारे हेयर का पहला लेयर होता है और उसको कोई भी सर्विस करने से पहले वो जो क्यूटिकल लेयर होता है उसके लिए ओपन होना बहुत ज़रूरी है, तभी Hair Spa हमारा अंदर जा पाएगा, वो डिपॉजिट होगा और हमारे बाल फिर से अच्छे लगेंगे। ओके, तो सबसे पहले तो क्लिनजिंग शैम्पू से या फिर प्यूरिफाइंग शैम्पू से हमें हेयर को वॉश कर लेना है, अच्छे से शैम्पू कर लेना है। अगर क्लाइंट के हेयर में पहले से ऑयल लगा हुआ है तो आप ये प्रक्रिया दो बार दोहरा सकते हैं, मतलब दो बार आपको शैम्पू करना पड़ सकता है। ओके, देन उसके बाद आप उनको सर्विस चेयर पर लेकर आएंगे, अच्छे से टॉवेल ड्राई करेंगे और एक बाउल एंड ब्रश लेंगे और उसमें स्पा क्रीम थोड़ा सा निकालेंगे। अब हेयर का लेंथ जितना है उसके हिसाब से, अगर मेरे हेयर लेंथ के बराबर लग ऑलमोस्ट इतना हेयर लेंथ है तो लगभग किसी भी ब्रांड का अगर आप Hair Spa यूज कर रहे हैं तो लगभग दो स्कूप टू स्कूप लगेगा Hair Spa प्रोडक्ट, क्रीम की मैं बात कर रही हूँ। ओके, और देन उसके बाद उसी में आप सीरम भी ऐड कर सकते हैं। जो एम्फ्यूल आते हैं अलग अलग ब्रांड्स में, वो थोड़ा लिक्विड होता है, कॉन्सेंट्रेट होता है वो, तो वो भी आप ऐड कर सकते हैं। अगर बहुत ज़्यादा डैमेज उनका स्कैल्प है, डैंड्रफ वगैरह है, तो आप पूरा एक फुल बॉटल भी यूज़ कर सकते हैं या फिर हाफ बॉटल भी उसका यूज़ करते हैं। एम्फ्यूल हमेशा छोटे बॉटल्स में आता है। ओके, तो ये चीज़ आप ऐसे कर सकते हैं। तो अच्छे से उसको मिक्स करेंगे और देन उसके बाद आप अगर स्कैल्प भी प्रॉब्लम है, जैसे डैंड्रफ है या फिर इचिंगनेस है, तो आप Hair Spa वहां पे भी ट्राई कर सकते हैं, लगा सकते हैं, अप्लाई कर सकते हैं। जैसे स्कैल्प पे, स्कैल्प से लगाते हुए आप लेंथ तक जा सकते हैं। बट जनरली स्कैल्प प्रॉब्लम उतनी नहीं होती है, हेयर प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा होती है, तो आप रूट से एक इंच छोड़ के या आधा इंच कम से कम आप छोड़ के पूरे लेंथ पे आप लगा सकते हैं। हालांकि जब आप मसाज करेंगे तो स्कैल्प पे भी, स्कैल्प पे भी वो जो प्रोडक्ट होता है स्पा का, वो उस पे जरूर जाएगा, तो इससे फिक्र करने की कोई बात नहीं है। ये जो Hair Spa बहुत ही सेफ चीज होती है और ये हेयर पे तो लगती है, स्कैल्प पे भी लग सकती है और आराम से आधे घंटे या एक घंटे तक का भी आप रेस्टिंग टाइम दे सकते हैं, कहीं कोई प्रॉब्लम नहीं होती है। ओके।
तो जब आप अच्छे से अप्लाई कर लेंगे पूरे Hair Spa को पूरे हेयर में और देन उसके बाद आपको मसाज करना है। जेंटल हाथों से बिल्कुल आराम आराम से आपको मसाज करना है। Hair Spa कैसे किया जाता है इसके कई सारे वीडियोस मेरे चैनल पे हैं, मैं आ, आपको ज़रूर शेयर कर दूंगी, आप ज़रूर चेक कर लीजिएगा। ओके, बहुत ही आसान तरीके से ओनली फॉर बिगनर्स के लिए मैंने वो सारा बनाया हुआ है वीडियो, आप ज़रूर देखिएगा, आपको काफ़ी कुछ सीखने को मिलेगा। तो अच्छे से मसाज करना है। जिस किसी का हेयर थोड़ा बहुत ठीक हो तो उनके हेयर पे आप स्टीम दे सकते हैं। हालांकि अगर जिस किसी का हेयर बहुत ज़्यादा ड्राई है, डैमेज है या फिर पहले से प्रीलाइटिंग वगैरह किया हुआ है तो ऐसे कंडीशन में स्टीम नहीं देना चाहिए। जी हाँ, ध्यान से सुनिएगा, ऐसे केस में स्टीम नहीं देना चाहिए। या फिर परमानेंट स्ट्रेटनिंग की गई हो या फिर केराटिन वगैरह भी पहले की गई हो तो स्टीम नहीं देना है, ठीक है। सिर्फ आपको स्पा क्रीम लगाना है और रेस्टिंग टाइम देना है आपको लगभग आधा घंटा या 45 मिनट तक का भी आप रेस्टिंग टाइम दे सकते हैं। और देन उसके बाद आपको अच्छे से उसको वॉश कर लेना है। प्रोडक्ट अच्छे से वॉश हो जाना चाहिए, रिंस आउट हो जाना चाहिए। और हाँ, यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, इस स्टेज पे जब भी आप वॉश करेंगे तो शैम्पू नहीं करना है। शैम्पू कब करना है? सिर्फ फर्स्ट में, जब आप सर्विस स्टार्ट करेंगे तभी फर्स्ट प्रोसेस जो है, फर्स्ट स्टेप वो शैम्पू से ही स्टार्ट होता है। उसके बाद स्पा किया, सीरम वगैरह उसके साथ ही ऐड कर लिया और देन उसके बाद लास्ट में क्या करना है, सिर्फ आपको वॉश करना है। अच्छे से मसाज करते हुए आपको शैम्पू स्टेशन पे सारे ही प्रोडक्ट को रिंस आउट कर लेना है और देन लास्ट में टॉवल ड्राई करते हुए ऑलमोस्ट 50 टू 60% हेयर को आप ड्राई कर सकते हैं। अगर क्लाइंट का अगर चाहें विदाउट ड्रायर चलाना तब भी ओके है, मतलब ये बहुत अच्छी बात है, ड्राई ज़्यादा नहीं करना चाहिए जब भी आप Hair Spa करते हैं। तो अगर क्लाइंट को चाहिए कि हाँ थोड़ा बहुत ड्राई कर दें तो ठीक है, लगभग sixty to fifty to sixty percent आप ड्राई कर सकते हैं, बाकी 30 या 20% भी कम से कम आप थोड़ा सा बालों में मॉइस्चर रखें, वेट रखें। ओके, तो ये इस तरीके से क्या होता है कि Hair Spa हमारा बना रहता है हमारे हेयर में और उसका जो सर्विस अगर आप करते हैं तो बाद में भी लॉन्ग लास्ट उसका इफेक्ट रहता है। तो आई होप आपको इस वीडियो में समझ में आया होगा कि एक Hair Spa कैसे करते हैं। ये बहुत ही नॉर्मल तरीके से, बहुत ही आ, मतलब बेसिक जो ट्रेडिशनल Hair Spa का जो प्रोसेस चला आ रहा था वह वो प्रोसेस मैंने आपको बताया है। इसके अलावा भी Hair Spa के कई सारे और रेंजेस हैं, जैसे लॉरेल प्रोफेशनल हो या स्ट्रिक्स हो या फिर वेला या सॉस्कॉफ।
इसमें Hair Spa में ही कई सारी चीज़ें अपडेट होते रहती हैं, तो कई सारे नए-नए प्रोडक्ट भी लॉन्च होते रहते हैं, तो ये सारी चीज़ें फिर एड ऑन होते जाती हैं। बट अभी जो मैंने आपको बताया ये ट्रेडिशनल Hair Spa का जो सर्विस होता है वो मैंने केवल आपको बताया है। तो बेसिकली Hair Spa ऐसे ही किया जाता है, बाद में चीज़ें आप एड ऑन कर सकते हैं। ओके, तो आई होप आपको इस सवाल का भी जवाब ज़रूर मिला होगा कि Hair Spa कैसे करते हैं। तो आप बने रहिए मेरे चैनल के साथ और सब्सक्राइब तुरंत कर लीजिए और हाँ, बेल आइकन ज़रूर प्रेस कीजिएगा क्योंकि Hair Spa Series स्टार्ट हो चुका है और कई सारे क्वेश्चंस हैं Hair Spa को लेकर और उसके आंसर मैं आपको इसी चैनल पे आपको देने वाली हूँ। तो मैं फिर मिलती हूँ आपको अगले वीडियो के साथ, तब तक के लिए good bye and take care.